नमस्कर दोस्तों स्वागत आपका अपनी चैनल स्टोक न्यूजबार में है चैनल सब्सक्राइब निकिया तो सब्सक्राइब कर दीजिए आज मैं लोंग टर्म के शेयर से बताने वाला हूँ इसमें भी आपको बताऊंगा कि किसमें लो रिस्क है दूसरा हो का येस बैंक, हाई रिस्क है, पट इस टाइम पे जितने रेट पे उससे नीचे जाएगा भी तो कितना जाएगा, तो इसको अपने पॉट्फोलिय का आप एक सी 2% बना के रख सकते हैं, इसमें रिस्क मेडियम रिस्क है, मेडियम ही रिवोर्ड है, आपको पर रि साउथ इंडियन बैंक, अगर मेरा पॉट्फोलियो होता तो, मेरे पॉट्फोलियो में वैसे इन में से तीनो की तीनो शेर है, अगला होगा, आईटी शेर, जो मैं लूँगा, तो दो मेरे फेवरेट होंगे इसमें, HCL Tech, Tata Alexis, Infosys है, obviously, बट अगर वो तो सब को ही पता है, मेरे पॉट्फोलियो में है ही, पर उसके अलावा, अगर मैं किसी कहूँँ, तो लो रिस्क शेर हैं ये, और इसमें रिवोर्ड अच्छा मिलेगा, HCL Tech, क्योंकि बाके में अच्छी कंपनी है, तीन साल के Tata Alexis, क्योंकि Artificial Intelligence में, अगर मैं कहूँँ, तो Tata Alexis का बहुत बढ़ हात है, तो इसमें भी आप investment कर सकते हैं, long term में बहुत अच्छे returns देगी ये company आपको, कोई डाउट नहीं है मुझे, और इनके लावा, अगर आप थोड़ा सा risk उठा सकते हैं, तो क्यों खेल, क्यों खेल को मैं कहूँँगा, एक साल में आपको double करके दे सकती है, पर होगा, happiest mind, long term के लिए, ये भी फिर मैं कहूँगा, कि 5 साल के लिए आप रखें, तो 3 से 5 साल के लिए रखें, तो beneficial होगा, happiest mind भी, नहीं चेकरेट से खरीद दिये, और इसको रख सकते हैं, तो अगले जो stocks होगा, vehicle related stocks होगा, ये पहला part में, second part भी बनाऊँगा, इस वेडिय industry में अमार राजा, और XID में से, आप किसी को भी चूच कर दें, बहुत अच्छी companies है, दोनों के दोनों, बहुत अच्छे benefit देंगी, आपको अगली होगी, escorts, टाटा से लेक्टिन में ये को कहूँग, टाटा chemicals भी है, पर वो next video में cover करेंगे, और मारूती, मारूती में कभ को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन का बटन दवाना मत भोलेगा, धन्यवाद, थैंक यू पर मच,